Welcome back everyone. आज हम रिएक्शन करने वाले हैं one of the important naming reaction, that is the Gatterman Koch reaction. ठीक है, इसमें क्या होता है, इस रिएक्शन में Benzaldehyde बनता है या फिर उसके डेरिवेटिव्स की फॉर्मेशन के लिए ये रिएक्शन है। सो, इसके नाम से ही हम एक चीज़ पता लगाएँगे, that means आप कोच उठा के लिख लो यहाँ पे, ठीक है, कोच। अब इसमें देखो आपको जो ये लास्ट वाला ओ सी एच थ्री है वो क्या डिनोट कर रहा है आपको, that is वो सी एच ओ डिनोट कर रहा है। सी एच ओ का क्या मतलब होता है, सी एच ओ डिनोट करता है एल्डिहाइड को, ठीक है। सो आपको नाम से ही ये पता चल रहा है कि इसमें किसकी फॉर्मेशन होनी है, इसमें एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होनी है, ठीक है। वन मोर थिंग, ये वाली जो चीज़ है सी एच ओ ग्रुप है, आपको पता होगा कि ये क्या होता है, ये फॉर्माइल ग्रुप होता है, ठीक है, फॉर्माइल ग्रुप कहते हैं इसे। सो इस रिएक्शन में सी एच ओ ग्रुप का लगना होता है, तो ये फॉर्माइल ग्रुप है तो फॉर्माइलेशन रिएक्शन भी कहते हैं इसे, फॉर्माइलेशन रिएक्शन भी कहते हैं। इसका मतलब Gatterman Koch भी लिखा आ सकता है या फिर Gatterman Koch formylation भी लिखा आ सकता है, because of the formyl group की इसमें अटैचमेंट हो जाती है, ठीक है। अब की पॉइंट्स जल्दी जल्दी से देखते, देख लेते हैं इसके। फर्स्ट इज बेंजीन या फिर उसके derivatives reacts with C O plus H C L और साथ में क्या होगा anhydrous A L C L three या फिर cuprous chloride. C O and H C L का कैसे पता चलेगा आपको, फिर से कोच में चले जाओ, कोच में चले जाओ, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, ओ सी का मतलब सी ओ, ठीक है, एच का मतलब आपका एच सी एल, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ से नेम से ही पता चल जाएगी। और बस आपको ये याद रखना है कि इसमें एनहाइड्रस ए एल थ्री, क्योंकि क्या होता है ना, जो A L C L three है वो आपको पता होना चाहिए, it's a very good Lewis acid, क्योंकि ये डेफिशिएंट होता है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है। सो ये लुईस एसिड है, या तो आप ये वाला लुईस एसिड ले लो या फिर आप क्यूप्रस क्लोराइड जो कि जिसका, अ, जो कि लुईस एसिड है वो भी आप ले सकते हो, ठीक है। सो ये वाले आपके रिएजेंट्स हो गए जो कि Gatterman Koch reaction में आपके यूज़ हो गए। Second point is also known, uh, it is also known as formylation reaction because of the addition of formyl group, जो कि हमने पहले एक्सप्लेन कर लिया, इसलिए इसे फॉर्माइलेशन रिएक्शन भी कहा जाता है। नाउ नेक्स्ट इज इसकी रिएक्शन। रिएक्शन क्या है, हमने बेंजीन या फिर बेंजीन के डेरिवेटिव्स लेने, हम यहाँ पर बेंजीन ले लेते हैं, ठीक है। बेंजीन हमने लिया, आपको पता है कि हर एक कार्बन के पास एक एक हाइड्रोजन है, तो मैंने हाइड्रोजन यहाँ पे ऐसे दिखा दिया, हर एक कार्बन के पास है, ठीक है। सो इसकी रिएक्शन क्या होती है, फिर से वही रिएजेंट्स लिख लो, C O plus H C L in the presence of anhydrous A L C L three या फिर क्यूप्रस क्लोराइड होगा लिखा हुआ, ठीक है। ये कंडीशन है इसकी Gatterman Koch की। तो क्या होता है, जो ये हाइड्रोजन होगा डायरेक्टली, जब ये कंडीशन हो डायरेक्टली आपको क्या करना है, बेंजीन एज इट इज़ रहेगा आपका, और यहाँ पर आपका ये सी एच ओ ग्रुप लग जाएगा। दैट मीन्स इसमें क्या हो रहा है, बेंजीन टू डायरेक्ट क्या बन रहा है आपका, Benzaldehyde, Benzaldehyde. और यही रिएक्शन क्या है, Gatterman Koch reaction है।
नाउ हम इसकी मैकेनिज्म की बात कर लेते हैं जो कि इक्वली इंपॉर्टेंट है। सो, देखो रिएजेंट्स में आपके पास क्या था, C O N H C L था पहले, ठीक है। सो फर्स्टली आपको पता होना चाहिए कि सी ओ का लुईस डॉट स्ट्रक्चर क्या है, जो कार्बोनाइल होता है। सी ओ का क्या हो गया, sorry carbon monoxide, C O का लुईस डॉट स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। अभी देखो इसमें क्या है, कार्बन एंड ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे one two three four five six six electrons यहाँ है, दो मैंने यहाँ लगा दिए। कार्बन के one two three four five six six electrons यहाँ है, दो मैंने यहाँ लगा दिए, सो that each के ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। सो, यहाँ पर देखो ऑक्सीजन वैसे दो बॉन्ड्स बनाता है, ठीक है, तो यहाँ पर थ्री बॉन्ड्स बना रहा है तो इसमें एक्स्ट्रा बॉन्ड बना रहा है तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। कार्बन फोर बॉन्ड्स बनाता है बट यहाँ पर सिर्फ थ्री बॉन्ड्स बना रहा है, इसलिए नेगेटिव चार्ज हम इसको देंगे। और ये आपका लुईस डॉट स्ट्रक्चर हो गया सी ओ का, कार्बन मोनोऑक्साइड का। नाउ इसके बाद क्या है आपके पास, इसके बाद हमने लेना है एच सी एल, ठीक है। एच सी एल था ना कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, एच सी एल। अब ये क्या होता है, ड्यू टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कि क्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये यहाँ से जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है अपनी तरफ खींचेगा। अगर ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स खींचेगा तो यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा क्योंकि हाइड्रोजन के पास डेफिशिएंसी होनी स्टार्ट हो जाएगी। सो ये देखेगा कि इलेक्ट्रॉन रिच चीज़ कौन सी है, इलेक्ट्रॉन रिच ये है, कार्बन के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स इधर को इसको अप्रोच करके अपने पास हाइड्रोजन को ले लेंगे। अब ध्यान से देखो कि जो ये मूवमेंट्स है, ये एरो है, ये क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट्स दिखाते हैं कि इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। तभी मैंने एरो यहाँ से यहाँ लगाया, नॉट कि हाइड्रोजन से उधर को लगाया, क्योंकि कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन्स है और इलेक्ट्रॉन ट्रेवल कर रहे हैं हाइड्रोजन के पास, इसलिए ये छोटी सी बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका क्या बन जाएगा, इससे हाइड्रोजन कार्बन के साथ अटैच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से फिर से ट्रिपल बॉन्ड रहेंगे ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज हो जाए होगा, ठीक है। नाउ देखो ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज है, अब ये क्या होगा, इसके पॉजिटिव को सेटिस्फाई करने के लिए एक बॉन्ड जो है वो आगे को मूव करेगा, ठीक है। और क्लोरीन जो है, क्लोरीन नेगेटिव आयन, वो कहीं ना कहीं हमारा यहाँ पे पड़ा हुआ था रिएक्शन मिक्सचर में, ठीक है। अब ये क्या करेगा, जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स आगे गए कार्बन के पास डेफिशिएंसी क्रिएट होगी, तो ये जो क्लोरीन है वो कार्बन के साथ जाके लग जाएगा। तो आपका क्या बनेगा, आपका ये बना एच सी, कार्बन के साथ क्लोरीन अटैच है और यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ आ गया, ठीक है। और this is the, ये वाली चीज़ क्या है, ये आप कहलाती है फॉर्माइल, फॉर्माइल क्लोराइड, फॉर्माइल क्लोराइड क्यों? क्योंकि जो एच सी ओ ग्रुप है this is the formyl and उसके साथ क्लोरीन लगा है तो फॉर्माइल क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है आपका, नेक्स्ट में क्या आता है कि एनहाइड्रस AlCl3 आपका लुईस एसिड यूज़ हुआ था, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ इसको A L C L three, A L C L three जो कि लुईस एसिड था। अब देखो इसका क्या काम है, क्योंकि इसको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, ठीक है, और जो क्लोरीन है वो क्या है, क्लोरीन गुड लिविंग ग्रुप है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से क्लोरीन इजीली निकल रहा है। तो क्या करेगा क्लोरीन, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स लेगा और खुद यहाँ पे जाके लग जाएगा, ठीक है, AlCl3 के पास ये लग जाएगा। अब इसके बाद क्या चीज़ बनी, AlCl3 जब इसको लेगा तो यहाँ पर AlCl4 negative बन जाएगा, ठीक है, क्लोरीन लेने के बाद, और साथ में आपके पास यहाँ क्या बना, एक कार्बोकैटायन बन जाएगा, ठीक है। दिस इज द कार्बोकैटायन जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है आपके आगे आने वाले स्टेप में, ठीक है। दिस इज द कार्बोकैटायन, हम लिखते हैं यहाँ पे कार्बोकेटाइन, ठीक है। अब क्या होगा, कार्बोकेटाइन है ये बेसिकली इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन करेगा बेंजीन के ऊपर, ठीक है। अब ये कार्बोकेटाइन किस पे जाके रिएक्ट करेगा, आप देखो यहाँ पे मैं बेंजीन बनाती हूँ जो कि आपका सबस्ट्रेट था जो आपने लिया हुआ था, ठीक है, बेंजीन। अब मैं यहाँ पर इसको जो आपका कार्बोकैटायन है उसकी रिएक्शन होगी। क्या होता है, जो ये वाली है ये रिंग्स होती है ना, इसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स होता है, पाई क्लाउड लूजली बाउंडेड होता है, इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन की अवेलेबिलिटी रहती है यहाँ पे, और ये कार्बोकैटायन क्या है, ये डेफिशिएंट है, इसको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए तो इजीली ये इसको अप्रोच करेगा, ठीक है। फॉर इंस्टेंस हमने ये किया कि ये वाले जो, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स है इसने इसको अप्रोच करा, ठीक है। तो क्या है, या तो, या तो ये वाला वाली चीज़ यहाँ इस कार्बन के साथ लगेगी या इस कार्बन के साथ लगेगी, क्योंकि ये इक्विवेलेंट पोजीशंस है तो मैंने कहीं पर भी यहाँ पे लगा दिया इसको, ठीक है, ध्यान से देखना। सो यहाँ पर लगा दिया अगर, तो ये डायरेक्टली मैंने यहाँ पे लगा दिया C double bond and H, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि हर कार्बन के पास एक एक हाइड्रोजन है, तो मैंने ये वाला हाइड्रोजन दिखा दिया, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन है, ठीक है। अब क्या हुआ, क्योंकि इसकी, इस वाले कार्बन की तो वैलेंसी पूरी होगी, बट ये वाला जो कार्बन है, सेकंड कार्बन है, उसमें क्या होगा, सिर्फ ये एक दो और एक और यहाँ पे हाइड्रोजन होता है, तीन बॉन्ड बना रहा है, इसलिए ये यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा, डेफिशिएंसी इसके पास हो जाएगी। अब इस डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए जो आपका दूसरा था AlCl4, AlCl4 negative आएगा, ठीक है। अब ये नेगेटिव क्या करेगा, अब देखो इस नेगेटिव आने की वजह से ये इसको अप्रोच करेगा, हाइड्रोजन को अप्रोच करेगा। हाइड्रोजन क्या सोचेगा कि तू, अ, मतलब दूसरे वाले कार्बन को कि तू अपने वैलेंसी आसानी से पूरी कर ले, मैं इसके साथ निकल जाता हूँ बाहर, ठीक है। तो ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को इधर फॉल आउट करवा देगा और H पॉजिटिव की फॉर्म में इसके साथ निकल जाएगा, और जिसमें से कि L इसमें से निकाल के एच सी एल बाहर निकाल देगा और ये बेचारा अकेला क्या रह जाएगा, A L C L three, ठीक है। हाइड्रोजन ने क्या किया, इसमें से एक जो सी एल नेगेटिव था उसको अपने साथ ले लिया और C A L C L three ऐसे ही रह गया और यहाँ पर भी इसकी जो एरोमेटिसिटी थी वो रीगेन हो गई, ठीक है। तो हमारे पास जो फाइनल प्रोडक्ट है वो क्या बना आपका, this is the Benzaldehyde, ठीक है। यहाँ पर आपका बनता है Benzaldehyde और यहाँ पर देखो जो इसकी एरोमेटिसिटी है वो भी रिटेन रह रही है, ठीक है। Thank you so much, do like and subscribe.